धोनी को किया जा सकता है भारतीय टीम से बाहर, कारण जानकर हैरान हो जाएँगे आप। देखें पूरी टीम भारत और श्रीलंका के बीच तीन मैच की की वनडे सीरीज का अंतिम मैच 17 दिसंबर को खेला जाएगा। इस मैच को जो टीम जीतेगी को वो ये वनडे सीरीज भी अपने नाम कर लेगी। इससे पहले उस सीरीज के पहले मैच में श्रीलंका ने भारत को सात विकेट से हरा दिया था। वहीं दूसरे मैच में भारत ने श्रीलंका को बुरी तरह हरा दिया था। दूसरे वनडे मैच में भारत के हर खिलाड़ी ने अच्छा प्रदर्शन किया था। आइए आपको बताते हैं कि तीसरे मैच में भारत की संभावित टीम क्या हो सकती है। अगर भारत को ये वनडे सीरीज जीतनी है तो सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा और शिखर धवन को अच्छा खेल दिखाना होगा। इस सीरीज के दूसरे वनडे में रोहित शर्मा और शिखर धवन दोनों ने शानदार खेल दिखाया था। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने तो दूसरे वनडे मैच में अपने क्रिकेट कैरियर का तीसरा दोहरा शतक लगाया था। वहीं शिखर धवन ने दूसरे वनडे में शानदार अर्धशतकीय पारी खेली थी। वहीं तीसरे मैच में भारत को एक बड़ा झटका भी लग सकता है। भारतीय टीम के विकेटकीपर बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी को तीसरे वनडे से भारतीय से बाहर होना पड़ा सकता है। दूसरे वनडे में विकेट कीपिंग के दौरान श्रीलंका के बल्लेबाज परेरा का कैच लेने के दौरान महेंद्र सिंह धोनी की चोट लग गई थी। अगर महेंद्र सिंह धोनी की चोट ठीक हो गई होगी तो महेंद्र सिंह धोनी तीसरे मैच में खेलेंगे, नहीं तो उनकी जगह किसी और खिलाड़ी को मौका दिया जा सकता है। इस सीरीज में भारत के गेंदबाजों ने अभी तक शानदार गेंदबाजी की है। भारत को अगर ये वन डे सीरीज जीतनी है तो भुवनेश्वर कुमार और जसप्रीत बुमराह को अंतिम मैच में भी शानदार गेंदबाजी करनी होगी। तीसरे वनडे के लिए ये हो सकती है भारत की संभावित टीम शिखर धवन, रोहित शर्मा, कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, अजिंक्य रहाणे, श्रेयस, मनीष पांडे, वाशिंगटन सुंदर, भुवनेश्वर कुमार, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल और युजवेंद्र चहल।